हलो मेरा नाम डॉक्टर दीपक केड़कर है मैं एक मनोविकार सेक्स रोग सम्मुहन और नशामुक्ति तग्ये हूँ मैं इनलपी ट्रेनर और कोज भी हूँ कभी सारे लोग मेरे पास में आते हैं कि जो डिप्रेस है निराश और हताश है और जीवन में कुछ ना कुछ उन्होंने ठोकर खाई हुई है या उनको अपईश आया हुआ है और उसकी वज़े से वो डिप्रेस हो जाते है शयद उनको सफलता के सूत्र नहीं मालूम या सफलता के agreements काहINS इन जब चर्चा होती है तो उनसे जो मैं बात्चीत करता हूं वह आपकोडाता हूं थो उनको सफलता मिली नहीं करके वो डिप्रेस है तो क्या क्या जाया ताकि सफलता मिलेगी और उनका depression निकल जाएगा तो एक बात यह है कि responsibility लेना मतलब जिम्मेवारी लेना हम क्या करते हैं कि हम लोगों को blame करने में जुटे हुए हैं लोगों को काफी सारे blames करते रहते हैं कि सकस्षेस तबी मिलता है कि जब आप जो भी हो रहा है उसकी जवाब दर्याप अब जिम्मेवारी आप लेथे हो और काम की शुरुवात खुद करते हो एक चुन के शुरुवात करना और जिम्मेवारी से काम पूरा करना यह बहुत ज़रूरी है तो मैंने उसको कहाँ वो लोगों को मैं कहता हूँ responsibility लेना चलू करो नंबर दो कि लोग gossiping करते हैं मैं पूछता हूँ कि गॉसिपिंग में कितना आप टाइम खराब करते इस जब पूलते हैं को चार लोग बैटते हैं करते हैं और जो फाइंगे चार लोग बीटेंगे तो पांच नहीं कुछ बोल दोते रहेंगे वो थ्री फिल्टर टेस्ट आपको पता ही है उसके बारे में बोलता हूं मैं आपको नहीं पता हूंगे तो कि एक व्यक्ति अपने दूसरे दोस्त के पास में गया और वो बोलने लगा कि मैं तुमको कुछ खबर देना चाहता हूं तो जिसके पास में वो गया बोले रुख जाओ खबर देने के पहले मैं आपको तीन सवाल पूछता हूं उसका पहले मुझे जवाब देना और वो तीन सवाल का जवाब इडिया आपने ठीक तरह से तो मैं आपको जो सुनाना है उसनोंगा अधरवाइस नहीं पूछो आप त वो खबर अच्छी है कि बुरी है तो भी लए आप यह बूरी खबर है अच्छा यह जो खबर आप देने वाले हैं यह आपने सच्च्य है मतलब उसमें सच्च्य है कि आपको बता नहीं कि सच्च यह जूट है तो भी जो कि वह देखा नहीं जूआ सच्छी की जूट है मैंने सुना मैं आपको बोल रहा ह Annoy तुल ठीक अच्छा मतल मिलाव आपको मालूम है कि वह खबर अच्छी नहीं आपको यह मालूम नहीं कि वह सच ही की जूट है पूछता हूँ किया यह जो आप बताने वारे इससे मूझे फाइदा होंगा इससे फायदा नुखसान होंगा कि वीसी होँ आपको कुछ फायदा होंगा कि नुकसान होंगा मालूब नहीं से ठीक है तो फिर यह जो पहला सवाल 언제 tror viral तो अच्छे यह बूरी है दूसरा सवाल है कि आपने सच जूट है तो बहुते पता नहीं जूट है या सच के मने देखा नहीं अचा मुझे फाइदा हूंगे ने होंगा मैं आपको फाइदा ने होंगा फिर में सुनू का एको मेरा टाइम क्यों बरबाद करो तो इसको बोलते हैं गॉसिपिंग कि भई जैसा कुछ पूछे बिना कुछ उसकी सत्यता देखे बिना कम्यूनिकेट करना बताना तो सक्सेस्फुल लोग गॉसिपिंग में इंटरेस्ट नहीं रखते हैं है किज़क सक्सेस्फुल बोग जयेक आज में एंथुच्ञ ज्ञास्टिक और एनरजेटिक रहते हैं एंसा भाता है कि यूँ फेकिट तीलि मेक उसमें हैं अब जो जैंगे तकतवर है सब पातवर तकतवर हो जip एनरजेटी हो जायेंगे तो शॉलाय त्सटिज्वन को एंटूस्यास्टिक कि इन एक्सुल मोर्लग ये किसी से नफूरत मिन करते अपने आजवाज़ी लोगों उसे- लोग जैसे है वैसे हए यह से नहीं है वैसे नहीं है लोग करते रहते दिन भर कि आपके आज्वाज़े में लोग रियक्शन करते रहते इसलंगा है और जैसा है उसको स्वीकार करना नफरत नहीं करना लोगों से तो भी रिष्टे अच्छे बनाने में बहुत काम्याब हो जाता है और उससे सक्सेस मिलता है सक्सेस्फुल लोग जो है वो लोगों का सपोर्ट लेने में आगे पिछे नहीं होते क्योंकि लोगों का जब सपोर्ट लेते हैं जब टीम वर्क करते हैं लोगों से साहता लेते हैं तो कभी आज हम उनसे कुछ साहता ले रहे कर हम उनको साहता करेंगे तो वो टीम तेहर होती है और टीम जो है ना वो टीम जित्ती है तो हरदम सक्सेस्फुल लोगों के आसपास काफी लोग रहते हैं कि जो टीम में काम करते हैं सपोर्ट करते एक दूसरे को और लोग सक्सेस्फुल होते रहते हैं तो टीम की मदद लेना, टीम तयार करना, टीम की मदद लेना, लिडर्शिप प्रोवाइड करना, यह बहुँ जरूरी है, फिर सक्सेस्वल लोग लोगों को हरदम, लोगों के परती, हरदम अक्नॉलेजमेंट, कृतदनेता अविक्त करते हैं, वो आभार लोगों को मानते रह है यह बहुति आप लोगों को धन्यवाद देंगे, आभार मानेंगे, उनको थेंक यू बोलेंगे, उनको अखनॉलेज करेंगे, तो लोग फिर क्या होता है कि और काम करना चलू करते हैं आपके लिए, तो एक तो लोगों के परती हम जब आभार रिखता करते हैं, तो और उनको कुछ तो vital apoyo ओपनिंग्स ऐर एक्शन्स मिलें मतलब मैं थापके पूच आ दुआ यह त्रीक यह प्रश्व lifetime सखिय कि tastes आपका शड बौट अच्छा है तो आपका श्र Bubert जो है वो बहुत ही अच्छा है बहुत ही आप मतलब अच्छा चॉइस करते हो आपका चॉइस बहुत बढ़ी है तो उसको भी अच्छा लगता है और उसके लिए उपनिंग मिलता है आगे के लिए तो लोगों की प्रशनमसा करो धन्यवाद दो कृततनेता विक्त करो रिक्छत सुनते हो तो उससे आपको उर्जय मिलती है क्या पॉजिटिव जो है बाते अंदर यह आएंगी पॉजिटिव बाते तो अंदर की निगेटिव बाते आप यह आप नीचे दब जाएंगे और आप उर्जय मिलेंगी काम करने के लिए तो सक्सेस्पुल लोग को मतलब चक्का लगा हुआ है आगे बढ़ते रहते हैं और हरदम प्रोग्रेस करते रहते हैं तो यह काफी सारी बाते हैं इसमें से मैंने कुछ चंद बाते आपको बताई तो ही दिया आप करते हैं तो मैं लोगों को हरदम बोलता हूं कि पर डिप्रेस में को कारण नहीं है आपको सफलता नहीं मिली, डिप्रेस हो गए ठीक है, अभी आज बोलो आज से क्या करते हो, और आज से ही आप काम करना चलू करोंगे, जो मैंने बोलाओ, वोई पत पे, तो काफी सक्सेत आपको मिलेगा, सफलता आपको मिलेगी, और आपके जीवन में प्रोशनी आएगी, आ उनको फायदा होगा, आपको भी फायदा होगा, सब्सक्राइब करो, और वो बेल आएकॉन जाता है, उसके पर हिट करो, थेंक यू वेरी मच्च,